देखो ये जो टॉपिक है ये बहुत ही अलग टॉपिक है, ठीक है। इसमें आपको ये पता चलेगा कि वुमेंस के ऊपर जो क्रूरता होती थी पहले वो किस तरीके की होती थी, कितनी अजीब तरीके की चीज़ें होती थी। तो देखो एक Breast Tax लिया जाता था जब ब्रिटिशर्स हमारे यहाँ शासन करते थे उन्नीसवीं सदी में, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी में जब ब्रिटिशर्स इंडिया में शासन कर रहे थे उस टाइम पे औरतों को कई सारी जो उल्टी सीधी जो कुप्रथाएँ थी उनको झेलना पड़ता था, ठीक है ना। कुछ तो पहले से थी ब्रिटिशर्स के आने से पहले से और कुछ बाद में हो गई, ठीक है। उन्हीं में से एक जो है ये Breast Tax है, ये केरल में लिया जाता था। देखो इसमें होता क्या था, केरल का जो राजा था, केरल में एक जगह है ट्रावनकोर, आपने सुना भी होगा, वहाँ का जो राजा था उसने इस Breast Tax को इम्पोज़ किया था, ठीक है, उसने लगाना ये चालू किया था। ट्रावनकोर जो है वो ब्रिटिशर्स के टाइम पे एक प्रिंसली स्टेट था, ठीक है, 550 प्रिंसली स्टेट्स में से एक था ये ट्रावनकोर। देखो आप लोग को एक चीज़ तो पता ही होगी कि दलितों पे आज भी कई जगह अत्याचार होते हैं, ठीक है। तो अभी इतने कानून बनने के बाद अगर ये हाल है तो उस टाइम पे तो कोई कड़क कानून भी नहीं था दलितों के लिए, तो तब कैसी हालत होती होगी। तो देखो उस टाइम पे क्या था कि दलित महिलाएँ जो होती थी, दलित औरतें जो होती थी, उनकी जो बॉडी का जो ऊपरी अंग होता है, ठीक है, सीने वाला अंग, बॉडी का ऊपरी अंग जो होता है, उसको ढकने पे रोक थी। मतलब उस समय पे जो दलित औरतें थीं वो अपने ब्रेस्ट को नहीं ढक सकती थी, अपने शरीर के ऊपरी हिस्से को नहीं ढक सकती थी, उनको अपने स्तन को, अपने ब्रेस्ट को खुला रखना पड़ता था। अगर वो कहीं पब्लिक प्लेस पे भी जा रही हैं, जैसे कहीं बाज़ार या कहीं भी बाहर पब्लिक प्लेस पे भी जा रही हैं, तो भी उन्हें अपने स्तनों को खुला ही रखना पड़ता था। मतलब आप सोच भी नहीं सकते हो वो किस तरह का ह्यूमिलिएटिंग सिचुएशन हो जाता था। और अगर कोई औरत ऐसा नहीं करती थी, अगर मान लो वो अपने ऊपरी अंग को ढक लेती थी किसी कपड़े से या ऊपर कपड़े पहन लेती थी, तो उनको उसके लिए टैक्स देना पड़ता था। जैसे मतलब मान लो वो लोगों ने ऊपर अगर कपड़े पहन लिए जिससे उनका ऊपरी अंग ढक गया, ब्रेस्ट ढक गया, तो उनको उस अपनी बॉडी को ढकने के लिए टैक्स देना पड़ता था राजा को। कहा यह जाता था कि उस टाइम पे कास्ट स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए ये Breast Tax लगाया जाता था। इसका मतलब है अगर कोई अच्छे कास्ट का है, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय है, तो उन लोगों पर वो लोग किसी भी तरह का ड्रेस पहन सकते हैं, कुछ भी अच्छे कपड़े पहन सकते हैं। लेकिन जो दलित वर्ग के लोग थे उनको आइडेंटिफाई करने के लिए ये कह दिया गया था कि औरतें जो होंगी दलित वर्ग की वो अपने ऊपरी अंग को नहीं ढकेंगी, अपने ब्रेस्ट को नहीं ढकेंगी, और इस तरीके से अपर कास्ट और लोअर कास्ट को वो लोग आइडेंटिफाई करते थे। समझ रहे हो, मतलब कितना घटिया एक सिचुएशन बना के रखा था उन्होंने कि औरतें अपने शरीर को नहीं ढक सकती, ठीक है। तो उस समय जो दलित वर्ग की सभी महिलाएं थीं वो ये सब झेल रही थी, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा घटिया एक नियम था।
लेकिन उनमें से एक औरत बहुत ही ज़्यादा बहादुर थी और बहुत ज़्यादा खूबसूरत भी थी, इसी कारण से उनको लोग नंगेली कहकर पुकारते थे, ठीक है। नांगेली उनका नाम पड़ गया था। और दूसरी जो दलित महिलाएँ थी उन्हीं की तरह नांगेली को भी पब्लिक प्लेसेस पे बिना शरीर ढके जाने के लिए मजबूर किया गया। लेकिन वो इतनी बहादुर थी कि उन्होंने इस चीज़ का बहुत ज़्यादा विरोध किया, बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया और वो जब जाती भी थी तो वो अपने शरीर को ढक कर ही बाहर निकलती थी, ठीक है। एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, बहुत ही ऑड लगेगा कि उस टाइम पे जो वुमेंस थी ना, जो लोअर कास्ट की, जैसे दलित वर्ग की जो महिलाएँ थी जिनके बारे में बात हो रही है, उनकी जो ब्रेस्ट का साइज़ है उसको मेजर करके जितना उनका साइज़ होता था उस हिसाब से टैक्स लिया जाता था। मतलब कितना घटिया सिस्टम था, मतलब कुछ कहने जैसा नहीं है, मेरे पास शब्द ही नहीं है, समझ रहे हो। और अगर वो ढक लें तो उसमें हैवी टैक्स चार्ज किया जाता था। ये जो नांगेली थी, इन्होंने क्या किया, ये पब्लिक प्लेसेस पर भी जब जाती थी तो इन्होंने अपने स्तनों को ढकना शुरू कर दिया। और जो ऊपर अपर कास्ट के लोग थे, जैसे ब्राह्मण वगैरह जो अपर कास्ट के लोग थे, वो लोग इनसे चिढ़ने लगे, समझ रहे हो। वो लोग ये सोचने लगे कि अरे ये तो हमारी बराबरी कर रही है, ठीक है। तो वो लोग चिढ़ने लगे इस चीज़ से। लेकिन नांगेली को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता था। नांगेली जो थी वो बहुत ज़्यादा किस्मत वाली थी, क्योंकि उनके जो हस्बैंड थे वो इस चीज़ में उनका बहुत सपोर्ट करते थे, ठीक है। नांगेली जो थी वो इजावा कास्ट की थी, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा ब्रेव थी और उनका सपोर्ट उनके हस्बैंड करते थे, इसलिए उनकी हिम्मत और ज़्यादा बढ़ गई थी। वो लोग, उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से प्रोटेस्ट किया। लेकिन जो वहाँ का राजा था, ट्रावनकोर का जो राजा था, जिन्होंने जिसने इस टैक्स को इम्पोज़ किया था, वो डर गया था। उसने सोचा कि अगर ये इस तरीके से विरोध करेगी Breast Tax का और अगर अपने शरीर को ढकने लगेगी तो वहाँ के जो बाकी दलित समुदाय है वो लोग भी इसका साथ देंगे और वो लोग भी प्रोटेस्ट में उतर आएंगे और ग्रुप प्रोटेस्ट अगर हो गया तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा बचना, ठीक है। तो उसने क्या किया, उस राजा ने क्या किया, नांगेली और उसके पति से ज़बरदस्ती टैक्स लेने के लिए अपने लोगों को भेजा, ठीक है, अपने लोगों को मतलब इंस्पेक्टर वगैरह को उसके घर भेजा। तो जब इंस्पेक्टर टैक्स लेने के लिए, टैक्स वसूलने के लिए उसके घर पर गए तो नांगेली ने राजा का जो आदेश था कि तुम्हें Breast Tax देना पड़ेगा क्योंकि तुम पब्लिक प्लेस में अपने शरीर को, अपने स्तनों को ढककर घूम रही हो, तो नांगेली ने साफ इनकार कर दिया। उसने साफ बोल दिया कि जी नहीं, मैं कोई टैक्स नहीं दूंगी और मैं इसी तरीके से रहूँगी। लेकिन कुछ टाइम सोचा, इंस्पेक्टर ने उसको धमकी दी, सीधी बात है, तो उसने कुछ देर सोचा और वो अपने घर के अंदर चली गई। इंस्पेक्टर बाहर ही खड़ा था, ठीक है। और आप सोच भी नहीं सकते कि वो अंदर जाकर उसने क्या किया। नांगेली ने अपने दोनों स्तनों को काटा और केले के जो पत्ते होते हैं उसमें सजा के उस इंस्पेक्टर को दे दिया। मतलब आप सोच सकते हो, अपने स्तनों को काट कर केले के पत्ते में सजा के उस टैक्स इंस्पेक्टर को दे दिया और कहा ले जाओ इसे। लेकिन अब भाई बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई थी, बिल्कुल पूरी बॉडी उनकी ब्लड से बिल्कुल भर गई थी, ठीक है। तो इसी कारण एक्सेस ब्लीडिंग के कारण उनकी वहीं मौत हो गई। और जब उनकी डेथ हुई तो मैंने आपको बताया था उनके हस्बैंड बहुत ज़्यादा सपोर्टिव सपोर्टिव थे, तो वो इस चीज़ को झेल नहीं पाए। और जब इनकी चिता जल रही थी, नांगेली की चिता जल रही थी, तो उसमें ही उनके हस्बैंड भी कूद गए और उन्होंने सुसाइड कर लिया। कभी सुना है आपने ऐसा प्यार? उस समय भी ऐसे सपोर्टिव हस्बैंड्स हुआ करते थे और आज भी होने चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने सुसाइड कर लिया और नांगेली की चिता में कूद कर, और जो है इसके बाद काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को लेके विरोध हुआ। फिर 1814 में, 1814 में जो वहाँ के राजा थे उन्होंने Breast Tax को ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर। देखो इसमें ये पता चलता है कि दलितों पर काफ़ी ज़्यादा अत्याचार होता है, है ना, शुरू से ही होता आ रहा है। अभी तो खैर काफ़ी कम हो गया है क्योंकि कई सारे कानून बने हैं और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो अब ये आप लोग सोचो मतलब किस किस तरीके की प्रताड़नाएँ औरतों ने झेली है और आज भी कई तरह की कुप्रथाओं का शिकार औरतें होती रहती है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। देखो सभी एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है ये टॉपिक, क्योंकि अगर मेंस आप लिख रहे हो तो उसमें आप बहुत ही सही पॉइंट इनके बारे में लिख सकते हो, ठीक है। अगर कोई ऐसे राइटिंग भी कर रहे हो आप मेंस में तो नांगेली की जो कहानी है इससे आप कई सारे पॉइंट्स लेकर आप लिख सकते हो, ठीक है। Thank you.